हेलो स्टूडेंट्स, मैं सीमा, स्वागत है आप सभी का एट्थ क्लास के हिंदी सब्जेक्ट में। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी बसंत भाग तीन के पाठ दो, लाख की चूड़ियाँ, जिस कहानी के लेखक हैं कामता नाथ। प्रस्तुत पाठ में मशीनों के अधिकाधिक प्रयोग से उत्पन्न दुष्प्रभावों का हृदय स्पर्शी वर्णन किया गया है। मशीनों के बढ़ते प्रयोग को एक ओर जहां विकास का सूचक माना जाता है, वहीं दूसरी ओर लघु एवं कुटीर उद्योगों पर कितना बुरा प्रभाव डालता है, यही इस पाठ का वर्ण विषय है। एक ओर जहां इस मशीनी युग में कितने हाथों से काम छिन गया है, वहीं दूसरी ओर इन उद्योगों से हानि होते देख लोग पैतृक उद्यम छोड़कर नया उद्यम करने को विवश हो रहे हैं या रोजगारहीन हो रहे हैं। इस पाठ में मशीनी युग का शिकार हुए बदलू मनिहार की पीड़ा का मार्मिक वर्णन है। इस पाठ के शब्दार्थ हैं चाव, चाह, सलाख, धातु की छड़, पैतृक, पूर्वजों से प्राप्त, खपत, माल की बिक्री, वस्तु विनिमय, पैसों से न खरीदकर एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु लेना, कसर, कमी, नाजुक, कोमल, पगड़ी, सिर पर लपेट कर बांधा जाने वाला लंबा कपड़ा, मचिया, सुतली आदि से बनी छोटी चौकोर खाट, मुखातिब, देखकर बात करना, डलिया, बांस का बना एक छोटा पात्र, फबना, सजना, शोभा देना, मुंगरी, मुठियादार लकड़ी जो ठोकने पीटने के काम आती है, मरहम पट्टी, घाव पर दवा लगाकर पट्टी बांधना। इस पाठ के प्रश्न उत्तर हैं। पहला, बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से क्यों जाता था और बदलू को बदलू मामा न कहकर बदलू काका क्यों कहता था? इसका उत्तर है, बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से इसलिए जाता था क्योंकि लेखक के मामा के गांव में बदलू मनिहार रहता था। वह बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। लेखक को बदलू से अत्यधिक लगाव था। वह लेखक को ढेर सारी लाख की रंग बिरंगी गोलियां बनाकर देता था। बदलू उसके लिए दूध मलाई बचाकर रखता था और लेखक को दिया करता था। लेखक को बदलू के घर पर स्वादिष्ट आम खाने को मिलते थे। गांव के सभी बच्चे बदलू को बदलू काका कहकर बुलाते थे, इसलिए लेखक भी उसे बदलू मामा ना कहकर बदलू काका कहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तु विनिमय क्या है? विनिमय की प्रचलित पद्धति क्या है? इसका उत्तर, जब किसी एक वस्तु या सेवा के बदले दूसरी वस्तु या सेवा का लेन देन होता है तो इसे वस्तु विनिमय कहते हैं। जैसे एक गाय लेकर दस बकरियां देना। इस पद्धति में रुपये पैसे का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। उदाहरण के तौर पर पाठ में लोग अनाज के बदले बदलू से चूड़ियां ले जाया करते थे, किंतु अब मुद्रा के चलन के कारण वर्तमान परिवेश में वस्तु का लेन देन मुद्रा के द्वारा होता है। विनिमय की प्रचलित पद्धति रुपया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मशीनी युग ने कितने हाथ काट दिए हैं? इस पंक्ति में लेखक ने किस व्यथा की ओर संकेत किया है? इसका उत्तर, मशीनी युग ने कितने हाथ काट दिए हैं, इस पंक्ति में लेखक ने मशीनों के प्रयोग के कारण समाज में बढ़ती बेरोजगारी और बेकारी की समस्या की ओर संकेत किया है। मशीनीकरण के कारण हस्तशिल्प पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ा। कारीगरों के पैतृक व्यवसाय बंद हो गए, लोग बेरोजगार हो गए। मशीनों के आगमन से कारीगरों की रोजी रोटी का साधन खत्म हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, बदलू के मन में ऐसी कौन सी व्यथा थी जो लेखक से छिपी न रह सकी? इसका उत्तर, बदलू लाख की चूड़ियाँ बेचा करता था, परंतु जैसे जैसे कांच की चूड़ियों का प्रचलन बढ़ता गया, उसका व्यवसाय ठप पड़ने लगा। इसके अलावा शादी के समय जिस सुहाग के जोड़े की वह मुँह मांगी कीमत लिया करता था, उसे भी लोग शहर से लाने लगे। अपने व्यवसाय की यह दुर्दशा बदलू को मन ही मन कचोटती थी। कांच की चूड़ियों को देखकर कुढ़ने वाला कुशल कारीगर अब गाँव में हर कलाई पर कांच की चूड़ियाँ देखकर अपने ही विवश होकर रह गया। बदलू के मन की यह व्यथा लेखक से छिपी न रह सकी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मशीनी युग से बदलू के जीवन में क्या बदलाव आया? उत्तर है इसका, मशीनी युग से बदलू के जीवन में निम्नलिखित बदलाव आए। मशीनी युग के कारण उसके गाँव की महिलाओं की कलाइयों पर कांच की चूड़ियाँ सुशोभित होने लगीं। इससे एक कुशल कारीगर उपेक्षित होकर रह गया। उसकी बनाई चूड़ियों की मांग घट गई। इससे पैतृक व्यवसाय बंद हो गया। इस पेशे से होने वाली आय समाप्त हो गई। शादी ब्याह जैसे पवित्र मौकों पर सुहाग के जोड़े के रूप में उसकी बनाई चूड़ियों को एक विशेष महत्व दिया जाता था, किंतु उसका स्थान कांच की चूड़ियों ने ले लिया था। अपने व्यवसाय की उपेक्षा होते देखकर बदलू लाचार, अशक्त और कुंठित हो गया था। इन सभी शब्दार्थ प्रश्नोत्तर को आप अपनी कॉपी में लिखिएगा और याद करिएगा। घर में रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।